दोस्तों, Allahabad High Court ने अपने एक फ़ैसले में कहा है कि जो 2004 का उत्तर प्रदेश का जो madrasa Act है वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है और वो जो कॉन्स्टिट्यूशन के जो बेसिक स्ट्रक्चर हैं सेकुलरिज्म, उसको ये वायलेट कर रहा है। और कोर्ट ने ये भी आदेश दिया है कि रियासती हुकूमत को, यूपी की सरकार को, जो मदरसा में पढ़ने वाले बच्चे हैं उनको मदरसे से निकाल कर उनको जो गवर्नमेंट स्कूल है उनमें उनको एकोमोडेट करें। तो ये जो फैसला है, ये फैसला मदरसा की जो आइडेंटिटी है, मदरसा की जो तारीख़ है, जो उसकी खिदमात है, उसके ख़िलाफ़ गया हुआ है और देश में बहुत सारे सेकुलर और इंसाफ पसंद लोगों को इससे बहुत मायूसी हुई है। ये इसलिए कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में माइनॉरिटीज़ को, अल्पसंख्यक को अपने धर्म पे चलने, अपने कल्चर को प्रोटेक्ट करने, उसको महफूज करने और अपने तालीमी इदारे को, अपने एजुकेशनल इंस्टीट्यूट को चलाने का फंडामेंटल राइट्स हासिल है। और फंडामेंटल राइट्स जो है वो किसी भी एक डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसकी वो रूह होती है, उसकी वो आत्मा होती है। और किसी भी सूरत में कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में जो फंडामेंटल राइट्स है उसको नहीं छीना जा सकता है, उसको माइनॉरिटी को उससे कभी भी डिप्राइव नहीं किया जा सकता है। ये बहुत ही दुख की बात है कि मदरसा के मसले पे कोर्ट ने बहुत ही एक लार्जर पर्सपेक्टिव में चीज़ों को नहीं देखा है और इसीलिए इस तरह का फ़ैसला आया है और इस तरह से मदरसा के ऊपर एक बड़ी मार है और इससे जितने भी डेमोक्रेटिक माइंडेड जो लोग हैं उनको बड़ी तकलीफ़ हुई है, उनको बड़ी मायूसी हुई है। और हम यही चाहेंगे कि ये जो फ़ैसला आया है उसके बाद से जो मदरसा और माइनॉरिटी के जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट पे जो एक तरह से ख़तरे के बादल जो छाए हुए हैं उसका समाधान जो है और तरीक़ों से या फिर जो हायर कोर्ट है उसके आ, मदद से इसको दूर किया जाए। और एक जो डर और भय का जो माहौल बना हुआ है जो माइनॉरिटीज़ के बीच में, उनको दूर किया जाए। जाते जाते एक बात और मैं अर्ज़ कर दूं कि ये जो मदरसा के ऊपर जो इस तरह की मनफी और निगेटिव सोच जो हमारे समाज में पाई जा रही है, उसके लिए बहुत हद तक इस्लामोफोबिक जो डिस्कोर्स है वो इसके लिए ज़िम्मेदार है। और इस्लामोफोबिक डिस्कोर्स का मतलब ये है कि आप इस्लाम, उससे मुतालिक जो उसके कल्चर हैं या मुस्लिम सोसाइटी जो हैं या फिर उनके जो रिलीजन हैं, जो उनके धर्म हैं, उनको लेके आपके दिलों में जो है वो बिल्कुल एक निगेटिव माइंडसेट पाई जाती है, आपके अंदर में एक भय पाया जाता है और वो भय जो होता है वो बिल्कुल कोई रियलिटी से उसका लेना देना नहीं होता है, बल्कि एक मीडिया के प्रोपेगेंडे की वजह से ये भय व्याप्त है, ये भय कायम है। और इसीलिए आप देखेंगे कि गुज़श्ता 20 या 30 या 40 सालों में मदरसा को एक प्लान के तहत उसको टारगेट किया गया है। ये कहा गया है कि मदरसा में जो है दीनी तालीम दी जाती है, धार्मिक तालीम दी जाती है, मजहबी तालीम दी जाती है और इससे जो बच्चे निकलते हैं वो बिल्कुल सेकुलर नहीं होते हैं, वो बच्चे किसी काम के नहीं होते हैं, वो बच्चे एक हद तक फैनेटिक और कट्टरपंथी हो जाते हैं। लेकिन ये बात बिल्कुल गलत है, क्योंकि मदरसे के अंदर में ये सही बात है कि वहाँ पे इस्लाम और दीन और धर्म की पढ़ाई होती है, लेकिन उसके साथ साथ मदरसे के अंदर में आपको उर्दू की पढ़ाई होती है, मदरसे के अंदर में फ़ारसी पढ़ाई जाती है, मदरसे के अंदर में आपको आ, आपको अरबी पढ़ाई जाती है, मदरसे के अंदर में आपको फ़िलासफ़ी पढ़ाई जाती है, मदरसे के अंदर में आपको मैथमेटिक्स पढ़ाया जाता है और आजकल बहुत सारे मदरसों में अंग्रेज़ी और कंप्यूटर की भी तालीम दी जा रही है, हिंदी की तालीम दी जा रही है और दीगर ज़बानों की तालीम दी जा रही है। तो वक्त गुजरने के साथ साथ मदरसा ने भी जो जदीद उलूम है, जो मॉडर्न एजुकेशन से, उसको भी अपनाया है और मदरसे से निकलने वाले बच्चे बहुत ही अच्छा कर रहे हैं। बहुत सारे लोग बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियों में दाखिला ले रहे हैं, PhD कर रहे हैं, बड़े बड़े रिसर्चर बन रहे हैं, यूपीएससी की के इम्तहानात में पास हो रहे हैं और और भी अच्छा देश और मुल्क का नाम रोशन कर रहे हैं। इसलिए मदरसा को कट्टरपंथी कहना, मदरसा से निकलने वाले जो स्टूडेंट्स हैं उसको ये कहना कि ये देश के लिए ये लोग बिल्कुल उसके टेस्ट के मुताबिक नहीं है, ये हमारी जो तहज़ीब है, हमारी जो हिंदुस्तान की जो रवायत है, उससे मेल नहीं खाता है। हमें तारीख़ी तौर पे ये नहीं भूलना चाहिए कि राजेंद्र प्रसाद हमारे देश के पहले राष्ट्रपति, सदर जमहूरिया, उनका भी ताल्लुक़ मदरसा से था और उनको भी एक मौलवी साहब ने उनको फ़ारसी पढ़ाई थी, उनको उर्दू पढ़ाई थी। महात्मा गांधी की जो तहरीक थी 1920 में, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, वो इसलिए मुकम्मल हो पाई क्योंकि उनको देवबंद मदरसा और उससे जुड़े हुए उलमा और उनसे जुड़े हुए मुस्लिम कायदीन की बहुत हिमायत मिली। और हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि देश की आज़ादी में जो उलमा है, जो मदरसा है, उनका बड़ा ही अहम रोल रहा है और यही लोग थे जो मुस्लिम लीग और जिन्ना की पॉलिसी जो थी, जो दो कौमी नज़रिया पे जो मुश्तमिल था, उसके एक कट्टर मुखालिफ भी थे और उन्होंने मुश्तरका तहज़ीब यानी कंपोजिट नेशनलिज्म की बात की है। और गांधी जी का जो रिश्ता था वो देवबंद के आलिमों से वो तो बहुत ही गहरा था और कांग्रेस की सियासत जो थी, कांग्रेस पार्टी की जो पॉलिटिक्स थी या फिर राष्ट्रीय आंदोलन था, उसमें आपको कभी भी आप मदरसा के साथ जो उनका मेल जोल है इसको आप अलग करके नहीं देख सकते हैं। और रही बात जहाँ तक सेकुलरिज्म की, तो हमारे देश में सेकुलरिज्म का मतलब यह है।
तमाम मज़ाहिब को हमें रिस्पेक्ट देना है, तमाम धर्मों का हमें आदर करना है। हमारा सेकुलरिज्म जो है कभी ये नहीं सिखाता कि किसी धर्म के प्रति आप अदावत या दुश्मनी रखो और किसी धर्म को प्रमोट करो। असल में सेकुलरिज्म का खतरा आज हमारे मुल्क में मदरसे की तरफ से नहीं है, बल्कि उन लोगों की तरफ से है जो इस पूरे मुल्क में एक ही कल्चर, एक ही धर्म और एक ही संस्कृति सबके ऊपर थोपने की कोशिश कर रहे हैं और धर्म का इस्तेमाल सियासत में ज़ोर शोर से कर रहे हैं। तो हमें चाहिए, वक्त की ज़रूरत है कि हम मदरसा के साथ खड़े हों, मदरसा को और ज़्यादा से ज़्यादा ग्रांट दे, उनको मदद दे, उनको और सारे इंफ्रास्ट्रक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर दें और सारे उनको सहूलियतें दें, उनके खाने पीने रहने किताबों की हम उनमें मदद करें। सरकार की जिम्मेदारी है कि मुल्क तभी तरक्की पा सकता है जब इस देश में माइनॉरिटी को भी मेन स्ट्रीम में बराबर में लाया जाएगा, उनको बराबर के हुकूक दिए जाएंगे, उनको तालीमी क्षेत्र में आगे बढ़ाया जाएगा। इसलिए मदरसा के प्रति किसी भी तरह का इस तरह का मनफी रुख रखना ये ठीक नहीं है। हमें मदरसा को दिल से अपनाने की ज़रूरत है और इस मदरसा का बड़ा रोल है भारत की आज़ादी में और आज़ादी के बाद में नेशन बिल्डिंग में। और मदरसा से पढ़े हुए बड़े बड़े आलिम, बहुत बड़े बड़े स्कॉलर, बहुत बड़े बड़े उर्दू, फ़ारसी, अरबी के स्कॉलर ऐसे ऐसे पैदा हुए हैं जिनका नाम भारत में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में उनका नाम रोशन है। सब लोग उनको पढ़ते हैं और भारत की इससे इज्जत बढ़ी हुई है। इसलिए मैं अपील करूंगा कि आइए पीसफुली तरीके से, डेमोक्रेटिक तरीके से, जमहूरी तरीके से हम लोग अपनी सॉलिडारिटी मदरसा के साथ दें, हम मदरसा के बच्चों के साथ दें और हम एक बार फिर इस बात पर जोर दें कि भारत का नाम तनव्वो यानी भारत का नाम डाइवर्सिटी है, भारत का नाम मल्टीकल्चरिज्म है, भारत का नाम सर्वधर्म समभाव है, सभी धर्मों के प्रति आदर है और मदरसा को किसी भी तरह से गलत भावना से देखना, उनको किसी भी तरह से गलत अपराध से जोड़ना, उनके प्रति मनफी सोच रखना, ये हमारे जो मुजाहिद आज़ादी हैं, जो हमारे देश को आज़ाद कराने वाले जो हमारे लीडरों थे, उनके प्रति हमारी क्या होगी, हम उनका अनादर करेंगे अगर हम मदरसा को को बुरा भला कहेंगे। आइए अब हम मिल के एक बार फिर मदरसा के साथ अपनी सॉलिडारिटी पेश करें और उम्मीद करते हैं कि जल्द ही इस फैसले को उलटने के लिए भी कोई ना कोई रास्ता निकल जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका।